नमस्कार, मैं आपका मित्र सर्वमित्र और The Masla में मसला ये कि आज संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से KMP को बंद किया गया, जाम किया गया और ये ऐलान पूरे 24 घंटे के लिए उन्होंने किया था। काफी तादाद में आज हमने देखा किसान वहां KMP पर जमा थे, लेकिन इस दौरान कुछ किसानों को पुलिस ने गिरफ्तार भी किया। दरअसल पुलिस ने मेवात के पास, यानी जो नूह जिला है उसके पास KMP पर जो किसान बैठे थे उनको पुलिस ने गिरफ्तार किया और पुलिस अपने साथ ले गई। क्या है कि किसानों की ओर से आज आह्वान किया गया था, इसलिए KMP को पूरी तरीके से किसानों ने बंद कर दिया था। किसानों का दरअसल यहां पर यह है क्योंकि सरकार जो है वो पिछले काफी समय से बातचीत बंद है सरकार की ओर से, सरकार अपना चुनाव में बिजी है और किसान आंदोलन की ओर अब बिल्कुल भी ध्यान नहीं है। साढ़े चार महीने होने को हैं और इन साढ़े चार महीने में आप देखिए कि पिछले कितने ही दिनों से बातचीत बंद है। किसान नेता बार-बार कह रहे हैं कि वो बातचीत के न्योते का इंतजार कर रहे हैं, बातचीत से ही समाधान हो सकता है, लेकिन अभी दोबारा सरकार की ओर से बातचीत नहीं हो रही है। इसी को देखते हुए अब किसानों की रणनीति यही है कि दोबारा सरकार पर प्रेशर बनाया जाए। उसके लिए कई कार्यक्रमों की घोषणा जो है वो किसानों की ओर से की गई है। इस महीने में खासकर क्या किया जाएगा, एक तो आज जो KMP बंद किया गया 24 घंटे के लिए वो, दूसरा बैसाखी पर यानी 13 अप्रैल को एक बड़ा कार्यक्रम टीकरी बॉर्डर पर किया जाएगा और उस कार्यक्रम में तमाम जो बड़े किसान नेता हैं वो होंगे, बड़े-बड़े कलाकार होंगे, जिसमें पंजाब के, हरियाणा के बड़े-बड़े कलाकार हैं, बड़े-बड़े जो खिलाड़ी हैं वो भी उसमें हिस्सा लेंगे, जो हमारे पास सूचना है। और कई तरह के कार्यक्रम वहां पर, खेलों का आयोजन और कोई बहुत कुछ वहां पर जो टीकरी बॉर्डर पर किया जाएगा। उससे अगले दिन ही जो कार्यक्रम है वो है अंबेडकर जयंती को लेकर। और अंबेडकर जयंती को लेकर हरियाणा में इस वक्त जो माहौल बना हुआ है वो आप सब जानते हैं। एक तो बीजेपी ने जो ऐलान कर रखा है, हरियाणा बीजेपी ने, कि उनके नेता भी जिला वाइज प्रोग्राम करेंगे, उनमें जाएंगे। उसको लेकर संयुक्त किसान मोर्चा का भी आह्वान है, ऐलान है। वो क्या है कि संयुक्त किसान मोर्चा का कहना है कि बीजेपी जो है ऐसा प्रोग्राम करके कहीं ना कहीं टकराव करने के मूड में है, क्योंकि किसान जो है वो सत्ताधारी पार्टी के नेताओं का विरोध कर रहे हैं तो ऐसे में बीजेपी नेताओं को ऐसा क्यों करना चाहिए या ऐसा वो क्यों करना चाहते हैं? कहीं वो टकराव तो नहीं करवाना चाहते? उसके लिए संयुक्त किसान मोर्चा ने बाकायदा आह्वान किया है, दलित समाज को, दलित भाईचारे को आह्वान किया है कि आप उस दिन शांतिपूर्वक तरीके से जहां धरने प्रदर्शन है, जहां आंदोलन है, वहां पर जाएं और अपना प्रदर्शन शांतिपूर्वक तरीके से करें। और उस दिन संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा है कि पूरा दिन जो स्टेज है वो दलित भाईचारा के जो लोग हैं उनको सौंपा जाएगा, मतलब वो वहां से बोलेंगे। तो 14 तारीख का ये कार्यक्रम है किसानों का। दरअसल किसान नेता पूरे देश में घूमकर किसान महापंचायतें तो कर रहे हैं, लेकिन सरकार इस वक्त अगर हम देखें 26 जनवरी के बाद से, तो अभी तक ऐसा लग रहा है कि सरकार ने कहीं ना कहीं इस आंदोलन को इग्नोर सा कर दिया है। इस वजह से बातचीत के लिए दोबारा न्योता नहीं आया है। हालांकि जिस हिसाब से पंजाब और हरियाणा में सिचुएशन है वो आप सब जानते हैं कि पंजाब और हरियाणा में बीजेपी के लोगों का बाहर निकलना बहुत मुश्किल हो चुका है। पंजाब में एक घटना भी आपने देखी होगी कि बीजेपी के एक विधायक के साथ क्या कुछ हुआ था मलोट में, और हरियाणा में मतलब मुख्यमंत्री तक को, उप मुख्यमंत्री तक को जो किसान है वो हेलीकॉप्टर से बाहर नहीं निकलने दे रहे हैं। तो ये हालात हो चुके हैं। तो ऐसे में मतलब किसान कहते हैं कि सरकार दोबारा बातचीत क्यों नहीं शुरू करना चाहती, वो तैयार हैं बातचीत के लिए। सो कहीं ना कहीं प्रेशर बनाने के लिए एक बार फिर सरकार पर तो ये कुछ कार्यक्रम संयुक्त किसान मोर्चा की ओर से रखे गए हैं। लेकिन इस बीच KMP जाम किया गया और कुछ किसानों की गिरफ्तारियां भी हुई हैं। इस मसले पर आपकी राय क्या है? अब आप भी बता दीजिएगा कि आपको क्या लगता है कि ये जो इतना आंदोलन जो साढ़े चार महीने का हो गया और इतने लंबे समय से बातचीत बंद है और जो किसानों के कार्यक्रम हैं उनको लेकर आप भी कमेंट के माध्यम से हमें जरूर लिखकर भेजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि इसी तरह हम जो बड़ी अपडेट है, नई बातें हैं वो आपके सामने रखते रहें, तो फिर इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो करना ना भूलें, ताकि जो हमारी अगली वीडियो होगी वो आप सब तक उसी समय पहुंच जाए। धन्यवाद, नमस्कार।